Good morning, unique education channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का टेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज आपको पंद्रह क्वेश्चनों का टेस्ट देना है। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के टेस्ट के क्वेश्चन थोड़े टफ हो सकते हैं और अगर आप आज ज़्यादा सही कर गए, पंद्रह क्वेश्चनों में अगर आप बारह तेरह सही कर गए तो मान के चलिएगा आपकी तैयारी बहुत बेस्ट मानी जाएगी। तो पूरे कॉन्फिडेंस से मन को एकाग्र करके टेस्ट लगाइए और कितना आंसर आ रहा है वो हमको ज़रूर बताइएगा। और हम आपको बता दें कि जो पिछले बार जैसे कि जब आपसे टेस्ट लगवाया जाता है तो आपको लास्ट में एक क्वेश्चन दिखाया जाता है, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो पिछली बार जो हमने आपको क्वेश्चन दिखवाया था दिखाया था उसका आंसर कई बच्चों ने कमेंट बॉक्स में दिया था। मैं बताता हूँ उसका आंसर क्या होगा। चलिए आंसर बता देते हैं आपको। उसमें चार ऑप्शन दिया गया था और पूछा गया था कि इसमें कौन सा गलत है। तो उसमें जो लास्ट वाला ऑप्शन था, ऑप्शन डी, जो प्रथमा बैंक लिखा गया था, वो उन्नीस सौ वहाँ पर बहत्तर दिया था, जबकि उन्नीस सौ बहत्तर नहीं है। तो याद रखिएगा वो ऑप्शन डी जो था वो गलत था, बाकी तीनों सही थे। आज का क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा और लास्ट में एक क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाएगा। तो पहले यहाँ के क्वेश्चन ध्यान से देखिए और इनको हल करने की कोशिश करिए। चलिए क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन है, वन पारिस्थितिक तंत्र में हरे पौधे होते हैं। जो वनों का पारिस्थितिक तंत्र होता है उसमें हरे पौधे क्या होते हैं? ऑप्शन है आपके सामने, आपके सामने ऑप्शन है। ऑप्शन देखिए, मूल उत्पादक, मूल उपभोक्ता, अपघटक, उत्पादक। सोचिएगा। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, हरे पौधे उत्पादक बोले जाते हैं। मूल उत्पादक आप इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि हरे पौधों के अलावा भी बहुत छोटे छोटे पौधे या फिर फंगी, कवक और भी छोटे साइनोबैक्टीरियाज होते हैं जो उत्पादन करने का काम करते हैं। बहुत नाम मात्र का बहुत छोटा उत्पादन करते हैं, लेकिन वो भी करते हैं। तो मूल उत्पादक नहीं कह सकते, लेकिन उत्पादक कह सकते हैं। तो ऑप्शन डी सही होगा। उपभोक्ता आप समझते हो जो उत्पादकों के द्वारा बनाया गया भोजन खा लें, जैसे पौधों को खाने वाले क्या होते हैं, भेड़ बकरियां होती हैं, उनको मनुष्य खा जाते हैं, तो ये उपभोग कर रहे हैं, मतलब ये उपभोक्ता बोले जाते हैं। और अपघट अपघटक क्या होते हैं, जो किसी को सड़ा गला दें, ख़त्म कर दें, वो अपघटक होते हैं। जैसे आप दीमक को बोल सकते हो, वो अपघटक है, वो लकड़ी में लगता है तो लकड़ी को खा जाता है। मरी हुई बॉडी को कोई भी चीज़ अगर गिर गई, सड़ गई, गिर गई तो कुछ दिन में सड़ के ख़त्म हो जाती है, तो वो सड़ने वाली जो क्रिया होती है ना, वो अपघटन कहा जाता है। और जिन जीवाणुओं के माध्यम से होता है उन्हें अपघटक कहते हैं। तो ये तो आप जान गए होंगे। यहाँ पर ऑप्शन डी सही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दूसरा क्वेश्चन ध्यान से देखें। क्वेश्चन है, जीवों तथा वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीव जंतुओं और वातावरण का पारस्परिक जो संबंध है, इनके अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन देखिए, इकोतंत्र, इकोलॉजी, ऑटो इकोलॉजी, सिन इकोलॉजी। सोचिए।
चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही होगा। जीवों और वन पारिस्थितिकी का जो अध्ययन होता है इसको बोलते हैं इकोलॉजी। थोड़ा सा और अगर आप जानना चाहो तो आर्टियोकोलॉजी एक ऐसे एक ही जात के जीवों का अध्ययन कहलाता है और साइनोकोलॉजी किसी क्षेत्र विशेष में पूरे जीव जंतुओं के समुदाय के अध्ययन को साइनोकोलॉजी कहा जाता है। तो वहाँ पर जो आंसर था इकोलॉजी था, याद रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन है निम्नलिखित में किसके संश्लेषण के लिए कोलेस्ट्रॉल आवश्यक होता है? किसके संश्लेषण के लिए कोलेस्ट्रॉल आवश्यक होता है? ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन देखिए, ऑप्शन है इंसुलिन, एस्ट्राडियोल, ग्लाइकोजन, उपयुक्त तो सभी। चलिए ऐसा बताते हैं, यहाँ पर ऑप्शन होगा एस्ट्राडियोल। ये कोलेस्ट्रॉल के संश्लेषण के लिए, सॉरी इसके संश्लेषण के लिए कोलेस्ट्रॉल आवश्यक होता है। बॉडी में कोलेस्ट्रॉल होता है, आप जानते हो, जो कि हमें वसी अम्लों से प्राप्त होता है, खासकर तैलीय चीज़ों से ज़्यादा मिलता है। इंसुलिन ये अग्नाशय से निकलता है, आप जानते हो, शरीर में इसकी कमी से डायबिटीज रोग हो जाता है। इंसुलिन का काम क्या होता है कि शरीर में जो एक्स्ट्रा भोजन आ गया है, जो ग्लूकोज आ गया है, उसको ग्लाइकोजन के रूप में बदलकर कहाँ रखेगा, ले जाके यकृत में स्टोर करता है। ये तो आप जानते होंगे, पढ़े होंगे ये सब। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, क्वेश्चन अच्छा है। निम्नलिखित में से कौन सा दुग्ध प्रोटीन है? आपको चार ऑप्शन दिखाए जाएंगे और आपको पहचानना है कि इनमें से कौन सा दूध का प्रोटीन है। चलिए ऑप्शन देखिए आप, लैक्टोजन, मायोसिन, कैसीन, रेनिन। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, कैसीन प्रोटीन। दूध में कैसीन प्रोटीन पाया जाता है जिसकी वजह से दूध सफ़ेद होता है। दूध का सफ़ेद रंग कैसीन प्रोटीन की वजह से ही होता है। दूध में हल्का पीला रंग भी होता है जिसकी वजह क्या है, कैरोटीन प्रोटीन। और दूध सॉरी मनुष्यों में जो वयस्क मनुष्य होते हैं उनके अंदर रेनिन एंजाइम की कमी हो जाती है। आप जो रेनिन देख रहे हो ना, रेनिन एंजाइम होता है एक प्रकार का, ये बच्चों में ज़्यादा पाया जाता है और वयस्कों में जो अडल्ट हो जाते हैं उनमें कम पाया जाता है। ये रेनिन एंजाइम क्या करता है जानते हैं? ये रेनिन एंजाइम शरीर में दूध को पचाने में काम आता है। जब आदमी बड़ा हो जाता है ना तो उसके अंदर ये ये एंजाइम कम हो जाता है जिसकी वजह से दूध पचाने में दिक्कत होती है। ये और ये बच्चों में ज़्यादा पाया जाता है। यही कारण है कि बच्चों बच्चे दूध आसानी से पचा ले जाते हैं। और ख़ासकर जो शुरुआती बच्चे जो जन्म लेते हैं वो पाँच छः साल सॉरी पाँच छः महीने, दस महीने, बारह महीने तक बड़ी मात्रा में एंजाइम होता है। यही कारण है कि पाँच छः महीने तक बच्चा दूध पीकर ही जिंदा रहता है, मतलब कि जीवित रहता है, कुछ भी खाता पीता नहीं है। ये एंजाइम बड़ी मात्रा में पाता है, पाया जाता है और ये दूध को पचाने में काम देता है। लैक्टोजन आप जानते हो एक लैक्टोबैसिलस अम्ल होता है जो दूध में पाने की वजह से खट, दूध खट्टा हो जाता है और वो दही बन जाता है। आप जानते होंगे, पढ़े होंगे इसके बारे में। और मायोसिन भी एक प्रोटीन है जो हमारी मांसपेशियों में मिलता है, आप पढ़े होंगे इसके बारे में भी। हड्डियों में ऑस्टियोसिन मिलता है, यहाँ पर मायोसिन मिलता है, और दूध में कैसीन और कैरोटीन भी मिलता है, और रेनिन एक एंजाइम है जिसकी वजह से दूध शरीर में पचता है। तमाम चीज़ें आपको बताया गया है, ये जानकारी की चीज़ें हैं, जानते रहिएगा इनको। ये अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखें। क्वेश्चन है, दांत का शिखर बना होता है, ये दांत का शिखर किसका बना होता है? ऑप्शन देखिए आप, ऑप्शन है आपके सामने उपास्थि का, एनेमल का, डेंटिन का, काइटिन का। सोचिए किसका बना होता है। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, डेंटिन का। आप देखिए ये जो दांत होता है आपका ऐसे होता है, ऐसे दो दांत आगे वाले ले लीजिए, केवल दो ही लेके देखते हैं। अब ये जो दांत दिखता है ना, ये जो बाहरी वाला परत जो सफ़ेद आपको दिखता है, इसे बोलते हैं दांत का एनेमल। ये एनेमल होता है, ये बाहरी वाला जो सफ़ेद चमकता रहता है। लेकिन इसके अंदर जिस पे ये एनिमल रुका हुआ है, अंदर वाला ये वाला पार्ट जिस पे ये दांत रुका रहता है, उसको बोलते हैं डेंटिन। तो इसका शिखर आके इसी पे तो रुका हुआ है, मतलब दांत का जो शिखर है वास्तव में ये डेंटिन है, एनेमल इसी पे रुका रहता है। और ये जो एनेमल होता है ये शरीर का सबसे कठोर भाग होता है, ये तो आप जानते होंगे ना, पूरे शरीर में सबसे कठोर भाग दांत का एनेमल होता है, कई बार पढ़े होंगे आप। और डेंटिन दांत का शिखर होता है, इसी पे आकर ये एनिमल चिपका रहता है और दांत को मजबूती प्रदान करता है। उपास्थि जानते हो, अस्थि जानते हैं आप? अस्थि मतलब हड्डियाँ, हड्डियों से थोड़ी सी जो कमज़ोर लचीली होती हैं उपास्थि बोली जाती हैं। आपका जो फेफड़ा है, फेफड़े में आप संरचना एक देखते हैं, आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए ये आपका फेफड़ा है इधर और ये फेफड़ा, यहाँ सांस लेते हैं तो एक बीच में आपके सीने में एक हड्डी होगी, यहाँ पर मोटी सी आगे कठोर हड्डी होगी, और इसी से ढेर सारी हड्डियाँ ऐसे जाके पीछे लगी रहती हैं। आप कभी एक्सरे कराए होंगे तो ऐसी ढेर सारी हड्डियाँ मिलती हैं, बारह जोड़ी होती हैं, मतलब कि चौबीस, जिन्हें पसलियाँ बोलते हैं। वास्तव में ये उपास्थियों की बनी होती हैं, आपके शरीर में, सबके इंसानों के शरीर में होती हैं, तो ये उपास्थि होती हैं। और काइटिन, काइटिन वास्तव में कार्बोहाइड्रेट होता है। आप काकरोच देखे हो, काकरोच का जो ऊपरी चमड़ा होता है कितना चिकना होता है, वो काइटिन का बना होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। चीन में तो लोग उसे भून भून कर खाते हैं, तो काइटिन वही होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पांच क्वेश्चन हो गए, अब पांच क्वेश्चन हम संविधान से देखेंगे। क्वेश्चन है, हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा किस देश की देश संविधान से लिया गया है? जो न्यायिक समीक्षा हमारे संविधान में अपनाया गया है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन देखिए, इंग्लैंड, यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, USA, United State of America, मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका में से हमने लिया है। न्यायिक पुनरावलोकन क्या होता है? न्यायिक समीक्षा मतलब न्यायिक पुनरावलोकन, मतलब कि न्यायिक कोई भी कानून बना हो उसका पुनरावलोकन किया जा सके, उसकी जांच किया जा सके। जैसे हमारे यहाँ संसद में कोई कानून बना, लोकसभा में पास होगा, राज्यसभा में पास होगा और राष्ट्रपति के पास जाएगा, राष्ट्रपति जैसे ही साइन करेगा वो कानून बन जाएगा। लेकिन वो कानून कितना सही है इसको चेक करने का पावर दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय को। अगर सर्वोच्च न्यायालय को लगे कि वो कानून गलत है तो वो उस कानून को रद्द कर सकता है। तो सर्वोच्च न्यायालय का यह पावर कि वो कानून को चेक कर सके, उसे बोला जाता है न्यायिक पुनरावलोकन। एक ये है, एक दूसरा है कि अगर न्याय दिया गया है तो सर्वोच्च न्यायालय उस न्याय पे फिर से पुनरावलोकन कर सकता है, क्या न्याय सही तरीके से दिया गया, अगर किसी को फांसी दी गई है तो क्या सही तरीके से दी गई है, तमाम चीज़ें जाँच करना सब उसके अंतर्गत आता है। तो ये हमने लिया है, अमेरिका से लिया गया है। इंग्लैंड से हमने क्या लिया है पता है आपको? इंग्लैंड से हमने क्या लिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, इंग्लैंड से हमने क्या लिया है। और अगर बात करें कनाडा की, तो कनाडा से हमने संघात्मक शासन व्यवस्था लिया है, राज्यपाल का पद लिया है, अवशिष्ट शक्तियाँ जो केंद्र के पास होती है वो सब लिया है। और ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो वहाँ से हमने समवर्ती सूची में जो समवर्ती सूची और प्रस्तावना की भाषा भी लिया है, केंद्र राज्य संबंध लिया है, संसदीय विशेषाधिकार भी कुछ लिए हैं ऑस्ट्रेलिया से। आपको बताना है कि इंग्लैंड से हमने क्या क्या लिया है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा निम्नलिखित राजनीतिक दलों में से किसे राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता नहीं दी गई है? कभी भी क्वेश्चन पढ़ा करें, अगर नहीं शब्द है तो जरूर ध्यान दिया करें। चार ऑप्शन आपको दे रहे हैं, उनमें से पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन ऐसा है जिसे राष्ट्रीय दल की मान्यता नहीं दिया गया है। तो चलिए देखते हैं, ऑप्शन देखें आप, National Congress Party, Bahujan Samaj Party, Bharatiya Communist Party, Samajwadi Party. किसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा नहीं दिया गया है? सोचिए। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। समाजवादी पार्टी एक क्षेत्रीय पार्टी जिसका चुनाव चिन्ह साइकिल है, आप तो जानते होंगे, और कांग्रेस का तो पंजा है, बहुजन समाज पार्टी का हाथी है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का हाथी और बाली, हंसिया और बाली आप पढ़े होंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही है। अच्छा, कुछ चीज़ बताइए आप, आप ये बताइए कि किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी दर्जा प्राप्त करने के लिए क्या करना होता है? कोई पार्टी अगर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करना चाहती है तो क्या करना होगा? चलिए मैं बता देता हूँ। राष्ट्रीय पार्टी का किसी पार्टी को अगर दर्जा प्राप्त करना है तो उसे चार राज्यों में, कम से कम चार राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करना होगा। अगर वो चार राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त कर रहा है तो उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाएगा। अगर ये नहीं कर पा रहा है तो कुछ और कर ले, जैसे उसे लोकसभा में, लोकसभा में कम से कम दो सीटें, और लोकसभा की सीटें 545 जो हैं उसका दो प्रतिशत निकालेंगे, कम से कम दो प्रतिशत सीटें मतलब लगभग ग्यारह सीटें कम से कम तीन राज्यों से वो जीता हो, तब भी उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल जाएगा। अब एक आप ऊपर लिखे थे कि सुने थे, पहले सुने थे कि चार राज्यों में उसे क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त हो, तो क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा तब मिलेगा, पहले हमें तो ये पता हो क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा।
तो किसी भी पार्टी को क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करने के लिए लोकसभा या राज्यसभा में चुनावों में आठ परसेंट जितना वोट पड़ा है उसका आठ परसेंट अगर वोट पा जाए तो वो क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त किया जा सकता है। ऐसे बहुत सारे प्रावधान हैं जिसके माध्यम से पार्टियों को राष्ट्रीय पार्टी और क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा दिया जाता है। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि वर्तमान में कितनी राष्ट्रीय पार्टियां हैं। आपको बताना है वर्तमान में कितनी राष्ट्रीय पार्टी हैं और सबसे नई वाली कब बनाई गई और उसका चुनाव चिन्ह क्या है। हमने आपको पॉलिटी बहुत अच्छे से बताया है, ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, गूगल नहीं करना है, कॉपी नहीं खोलना है, ईमानदारी से बताना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन देखिए ध्यान से, क्वेश्चन अच्छा है। भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय के माध्यम से सुनिश्चित करता है। आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है कि नागरिकों का आर्थिक न्याय हो या किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है ये। मूल अधिकारों, मौलिक अधिकारों के माध्यम से, मौलिक कर्तव्यों के माध्यम से, प्रस्तावना के माध्यम से, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के माध्यम से। सोचिए किसके माध्यम से। चलिए आंसर बताते हैं आपको। बहुत सरल क्वेश्चन है ये। ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के माध्यम से एक आर्थिक कल्याणकारी राज्य की संकल्पना की गई है। आप कई बार पढ़े होंगे। यह संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के बीच में है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो ये राज्य पे बाध्यकारी नहीं है, इसको लेकर आप न्यायालय नहीं जा सकते, ये सकारात्मक होते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप पढ़े होंगे। तो ये इसी पे एक ऐसा चेक है जो बैंक की इच्छा पर निर्भर करता होगा। आप सुने होंगे के टी साहब बोले थे इसके लिए, तमाम चीज़ें आपको पढ़ाया गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ एक क्वेश्चन दिया गया है और कह रहा है कि सूची एक को सूची दो से मिलाइए और आपको बताना है कि क्या आंसर होगा। ऑप्शन आपको अलग से दिखाया जा रहा है, ध्यान से देखिएगा। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान। यहाँ पर सूची दो दिया है, सुचेता कृपलानी, राबड़ी देवी, उमा भारती, वसुंधरा राजे। तो आप समझ सकते हो क्या पूछा जा रहा है, किस राज्य से कौन संबंधित है। ऑप्शन है आपके सामने, उसके हिसाब से आप आंसर बताइए। ये चार ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन है, चौथा ऑप्शन है। उसके सूची के हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही होगा सोचिए, कौन सा व्यक्ति किस राज्य से संबंधित हो सकता है। चलिए आपको आंसर बता देते हैं हम। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, मतलब कि सब आप ध्यान से देखोगे ना, सब एक राज्य एक राज्य के मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। जो आप देखे हो वसुंधरा राजे या फिर राबड़ी देवी बिहार की होंगी, वसुंधरा राजे राजस्थान की, तो वो उसी राज्य की राज मुख्यमंत्री रह चुकी थी, इस हिसाब से थे। और ऑप्शन ए सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए मैं बता ही देता हूँ आपको। सुचेता कृपलानी आप जानते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, राबड़ी देवी बिहार की रह चुकी हैं, उमा भारती ये मध्य प्रदेश की रह चुकी हैं और वसुंधरा राजे राजस्थान की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसके मामले में उच्च न्यायालय व उच्चतम न्यायालय दोनों की अधिकारिता में आते हैं? निम्नलिखित में से किसके मामले उच्च न्याय, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय, मतलब सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के अधिकार क्षेत्र में आते हैं, कौन से मामले? ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है केंद्र और राज्यों के बीच विवाद, राज्यों के परस्पर विवाद, मूल अधिकारों के संरक्षण का मामला, संविधान के उल्लंघन से संरक्षण।
सोचिए, अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए आंसर बताते हैं हम आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा, मूल अधिकारों का संरक्षण। जब भी कभी आपके मूल अधिकारों का उल्लंघन होता है, मूल अधिकारों का हनन होता है, कोई मूल अधिकार आपका छीनता है, तो आप अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जाते हो और अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट जाते हो। तो ये दो, ये मामला दोनों कोर्ट में जाया जा सकता है। लेकिन जब आप केंद्र राज्यों का विवाद होता है तो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ही जाना होगा। राज्यों राज्यों में विवाद होगा तब भी आप सुप्रीम कोर्ट ही जाओगे। सर्वोच्च न्यायालय का उल्लंघन, सॉरी, संविधान का उल्लंघन होगा तब भी आप सर्वोच्च न्यायालय ही जाओगे। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे के पांच क्वेश्चन आपके भूगोल से होंगे। पांच क्वेश्चन उस, हो गया जीव विज्ञान का, पांच क्वेश्चन हो गया पॉलिटी से, पांच क्वेश्चन आपको भूगोल से हल करना है। पंद्रह क्वेश्चन का ये टेस्ट है। क्वेश्चन है, नंदा देवी चोटी स्थित है। नंदा देवी चोटी है, ऑप्शंस है, ऑप्शन के हिसाब से आपको आंसर देना कि नंदा नंदा देवी चोटी क्या है। ऑप्शन है आपके सामने, असम हिमालय का भाग, कुमायूं हिमालय का भाग, नेपाल हिमालय का भाग, पंजाब हिमालय का भाग। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, कुमायूं हिमालय का भाग। आप जब कभी भारत का मैप देखेंगे, विश्व भारत का मैप, तो ऐसे ऊपर जम्मू कश्मीर बनता है, इधर से अलग होता है, यहाँ से उत्तराखंड से अलग होता है। तो ये बृहद हिमालय गया है, इसके जस्ट नीचे लघु हिमालय गया है, फिर शिवालिक हिमालय गया है। तो ये जो लघु हिमालय गया है इसी के बीच में पड़ता है छोटा सा क्षेत्र, बोला जाता है कुमायूं हिमालय। कुमायूं गढ़वाल, ये शब्द आप सुने होंगे, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र में मिलते हैं, तो कुमायूं हिमालय के भाग में मिलता है। और यहाँ पर जो नंदा देवी चोटी है ये भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। भारत की पहली हिमालय में, ध्यान से सुनिएगा, हिमालय में भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी है। और हिमालय में भारत की सबसे ऊंची चोटी क्या है? कंचनजंगा है, जो कि सिक्किम में है। और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो माउंट एवरेस्ट है। बात ध्यान समझिएगा, हिमालय की बात कर रहा हूँ। और हिमालय पार में जाएंगे तो यहाँ आपको मिलेगा काराकोरम। काराकोरम में जो पर्वत श्रेणी है, वहाँ पर एक पर्वत श्रेणी है, उसका नाम है के टू, गॉडविन ऑस्टिन जिसे बोलते हैं। वो विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन अगर भारत में गिनेंगे तो भारत की भारत की सबसे ऊंची चोटी है, भारत की सबसे ऊंची चोटी के टू है। लेकिन भारत में हिमालय, ये हिमालय का पार्ट नहीं है के टू। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी अगर पूछा जाएगा तब कंचनजंगा हो जाएगा, ध्यान समझिएगा। और भारत की सबसे ऊंची चोटी तब के टू हो जाएगा, लेकिन कहेगा भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी तब कंचनजंगा। अगर हिमालय नहीं जुड़ा है तो के टू होगा आंसर, ध्यान रखिएगा। के टू विश्व में दूसरे स्थान पे आता है, लेकिन अगर भारत की बात करेंगे तो भारत में पहले स्थान पे आता है भारत, और विश्व में पहले स्थान पे माउंट एवरेस्ट आता है। चीज़ों को अलग करके समझिएगा, इन्हीं में क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछता है और कन्फ्यूजन उत्पन्न करता है। तो यहाँ पर आंसर आपको मिल गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है, मतलब किस प्रकार का हिमालय पर्वत है, मतलब क्या किस प्रकार में आता है। ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन देखिए आप, ज्वालामुखी पर्वत का, वलित पर्वत का, ब्लॉक पर्वत का, अवशिष्ट पर्वत का। सोचिए, चलिए आपको आंसर बताते हैं। आपको यहाँ पर, यहाँ पर आंसर होगा हिमालय पर्वत एक वलित पर्वत है। ध्यान रखिएगा, वलित पर्वत ऐसे होते हैं जिनमें वलन पड़ने से, घुमाव पड़ने से जिनका निर्माण होता है। वलित पर्वत है और एक प्रकार से नया पर्वत है, आप इसे बोल सकते हो मोड़दार पर्वत है, कई नाम से, जब मोड़, क्योंकि वलन पड़ा है, घुमाव पड़ा है, तो मोड़दार बोल सकते हो। और ये अभी बन रहा है, अभी बड़ा हो रहा है, तो इसको नया पर्वत भी बोल सकते हो, सबसे नया पर्वत बोला, बोला जा सकता है। और ये वलित पर्वत भी है, इसको जानते रहिएगा। इसके अलावा कुछ चीज़ें और बताता हूँ जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ज्वालामुखी पर्वत क्या होता है कि जैसे ज़मीन के, जैसे ये पृथ्वी है, पृथ्वी से अगर ज्वालामुखी निकल रहा है तो बगल में इकट्ठा होता जाएगा, होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, तो एक समय ज-, मेन ज़मीन से उठा हुआ दिखेगा। तो ऐसे जो पर्वत बन जाते हैं इन्हें ज्वालामुखी पर्वत कहा जाता है। समझ में आ रहा है आपको ज्वालामुखी पर्वत? ब्लॉक पर्वत क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये स्थल है और ये स्थल है और ये एक बड़ी चट्टान पे टिके हुए, जानते हो पृथ्वी चट्टानों पे टिकी हुई है, अंदर ऊपर वाला, ऊपर वाला भाग नीचे वाली चट्टानों पे टिका हुआ है। मान लो यहाँ पर किसी वजह से भ्रंश होता है और ये वाला भाग और ये वाला भाग धंस जाता है। अगर ये वाला भाग धंस के नीचे आ जाएगा तो ये इतना भाग ऊपर रह जाएगा, तो ये वाला भाग इतना ऊपर रहेगा, इधर वाले भाग यहाँ पर आ जाएंगे धंस के, तो एक ऐसी आकृति बनेगी। तो आपको क्या दिखेगा कि ये वाला भाग धंसा है, ये वाला भाग धंसा है, ये वाला भाग उठा हुआ दिख रहा है। तो ऐसे पर्वत जो दो तरफ के धसान से, भ्रंश से बन गए हैं, वास्तव में ये पर्वत नहीं थे, कभी समतल थे, भ्रंशों की चट्टानों खिसकने से बगल की चट्टानें धंस गई थी, जिससे बीच वाला चट्टान ऊंचा दिखने लगा। ऐसे पर्वत को ब्लॉक पर्वत कहा जाता है। ऐसे पर्वत असत्य पर्वत की श्रेणी में आते हैं, वास्तव में पर्वत नहीं होते, इन्हें पर्वत बना दिया गया होता है, तो ये ब्लॉक पर्वत की श्रेणी में आते हैं। अवशिष्ट पर्वत क्या होते हैं? ऐसे पर्वत जो बहुत प्राचीन पर्वत हैं, जैसे अरावली बहुत प्राचीन पर्वत है और अरावली प्रा-, प्राचीन काल में बहुत ऊंचाई पर था और ताप दाप गर्मी धूल मिट्टी से, से दिनों दिन उसमें चट्टानों में अपक्षय होता गया, उसके चट्टानें टूटते टूटते छोटा छोटा हो गया और आज, अ, वो इसका बहुत छोटा भाग रह गया है, मतलब बहुत कम बचा हुआ है, ढेर सारा उसके चट्टानें टूट टूट के गिर पड़े। तो ऐसे पर्वत जो बहुत पुराने हैं और जिनका थोड़ा सा अवशेष बचा हुआ है उन्हें अवशिष्ट पर्वत कहा जाता है। आशा करते हैं कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर हिमालय पर्वत किस में आएगा? वलित पर्वत या फिर नया पर्वत या मोड़दार पर्वत, आप कुछ भी कह सकते हो। तो यहाँ पर ऑप्शन भी सही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखें, अच्छा क्वेश्चन है ये। भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन देखिए, गॉडविन ऑस्टिन, कंचनजंगा, नंदा देवी, एवरेस्ट। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, गॉडविन ऑस्टिन। अभी जस्ट थोड़ी देर पहले हमने चर्चा किया था। अगर पूछे कि भारत की सबसे ऊंची चोटी, तो आपको याद होगा कश्मीर में है काराकोरम। काराकोरम पर्वत श्रेणी पर सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, जिसे गॉडविन ऑस्टिन के नाम से, सॉरी काराकोरम पर्वत श्रेणी है जिस पर, जिसे केटू या फिर गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है, जानते रहेगा। कंचनजंगा हिम, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, तो उसने हिमालय शब्द तो बोला ही नहीं है, ध्यान दिए होंगे आपके क्वेश्चन में, हिमालय शब्द नहीं बोला था। और नंदा देवी पर चर्चा हो चुकी है, उत्तराखंड में भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी तब है जब हिमालय की बात करेंगे तब। और एवरेस्ट तो आप जानते हो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए, अभी इस पर थोड़ी देर चर्चा किए थे। अरावली पर्वत शिखर का सर्वोच्च शिखर कहलाता है। अरावली जो पर्वत चोटी है, पर्वत श्रेणी है वो, उसका जो सबसे, उसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम क्या है? ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन देखिए, गुरु शिखर, शेर, दोदाबेट्टा, अमरकंटक। चलिए ऐसे बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, गुरु शिखर। अरावली पर्वत चोटी जो है राजस्थान से दिल्ली तक गई हुई है और उसकी एक सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। गुरु शिखर के पास ही दिलवाड़ा का जैन मंदिर है। आपको हमने मंदिरों के बारे में बताया था जब, तो वहाँ बताया था दिलवाड़ा का जैन मंदिर गुरु शिखर के पास ही है। वो जैन मंदिर, जैन साधु वहाँ पर रहते हैं। और इसकी जो ऊंचाई है ना लगभग 1727 मीटर है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन उस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, तो आपको पढ़ाना होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, क्वेश्चन अच्छा है। क्वेश्चन है पश्चिमी घाट क्या है? आपके सामने ऑप्शन है, पश्चिमी घाट क्या है, आपके सामने ऑप्शन है। ऑप्शन देखिए, एक अवशिष्ट पर्वत, एक मोड़दार पर्वत, एक भ्रंश कगार और एक ज्वालामुखी पर्वत। सोचिए क्या है। चलिए हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, एक भ्रंश कगार है। कगार क्या होता है आप ध्यान दो, कभी मान लो ये पत्थर है आपके सामने, अगर आप इस पत्थर को तोड़ो, अगर आप इस पत्थर को तोड़ोगे तो क्या ये पत्थर ऐसे टूट जाएगा, एकदम किनारे से एकदम समतल से टूटता है? नहीं टूटता है। कभी भी आप पत्थर तोड़ेंगे ना तो वो ये, कभी जब आप पत्थर तोड़ेंगे ना तो ये ऐसे नहीं टूटता है। मैं बताता हूँ कैसे टूटता है। पत्थर जैसे आप तोड़ रहे हो तो पत्थर का किनारा वाला पार्ट ऐसे हो जाता है, ऐसे हो जाता है, मतलब किनारे वाला पार्ट एक आकृति नहीं लेता, एकदम समतल ऐसे नहीं टूटता, सीधा ऐसे तिरछा हो जाता है। आप पत्थर देखे होंगे ऐसे टूटे मिलते हैं पत्थर, तो ये इसे कगार बोला जाता है। तो भारत जो है अफ्रीका महाद्वीप से अलग हुआ है और अफ्रीका महाद्वीप से जब ये टूट रहा था तो ये कगार के रूप में ऐसे फैलते हुए टूटा हुआ है। तो इसीलिए ये जो भारत का पश्चिमी क्षेत्र है, ये जो भारत, आप भारत मैप देखोगे ना तो जो ये भारत का जो ये, ये वाला मैप, ये इधर वाला मैप है, ये वास्तव में ये एक कगार है। वास्तविकता ये है कि ये वाला पार्ट बहुत ऊंचा है, ये वाला पार्ट ढाल है, इसीलिए इधर से नदियाँ निकल के इधर जाती हैं। ये ऐसे पे है, ऐसे है, मतलब कि ये वाला पार्ट यहाँ पर भी लोग रहते हैं, इतनी ऊंचाई पर ऐसे रहते हैं, फिर इधर से ये आता है, इधर से ये वाला जो ऊंचाई वाला पार्ट है ना, इसी को तो बोलते हैं सह्याद्री या फिर पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी। तो ये कगार है, यही पूछा गया था अभी आपसे कि ये जो सह्याद्री है क्या है, तो कगार है।
पता नहीं हम आपको कि ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी यही है। ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी इसलिए बोलते हैं, वास्तविकता ये कि ये भारत का ऐसे ढलान है, मतलब ये वाला पार्ट इधर से ये कगार है, जैसे आप पत्थर तोड़ते हो कगार बनता है, इधर वाला पार्ट कगार में है और इधर ये जो ऊंचाई पे उठा है ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी बन गया है और इधर ढाल है, इसलिए जितनी नदियाँ निकलती सब इधर ही जाती हैं। तो ये एक प्रकार से ये कगार है, जैसे पत्थरों में कगार बन जाता है, ऐसे पत्थर तोड़ते हो तो आप कगार बन जाता है, ये कगार है। सीधा पत्थर कभी ऐसे नहीं टूटता, वो एक तिरछे में टूटता है, तो ये कगार बन बोला जाता है इसे। आशा करते समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पे टोटल पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आपका कितना नंबर आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अच्छे से पढ़िए, अच्छे से टेस्ट लगाइए। अगर चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज क्वेश्चन नहीं दिखाएंगे क्योंकि आज के टेस्ट में ही ज़्यादा नंबर क्वेश्चन हो गए हैं, बस आप टेस्ट लगा के आंसर बताइए, क्वेश्चन नेक्स्ट टाइम देखेंगे। और कितना नंबर आया जरूर बताइएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल पे पुराने हैं तो ज़रूर शेयर करिएगा दूसरों के पास। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें।